हेलो दोस्तों, welcome to Dhauladhar updates YouTube channel. तो दोस्तों आज मैं आपके लिए हिमाचल प्रदेश की लेटेस्ट अपडेट्स लेके आया हूँ 2 September 2020 की। अब हिमाचल प्रदेश में इन दो Semester के विद्यार्थी होंगे Promote. तो कौन से दो Semester हैं तो विद्यार्थियों को Promote किया जाएगा, तो इसके बारे में पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। और साथ में हम जो एचपीयू में मेरिट से मिलेगा प्रवेश, तो कौन सी फील्ड, कौन से डिपार्टमेंट में जो है मेरिट से जो है आपको प्रवेश मिलेगा, तो इसके बारे में पूरी जानकारी आपको बताएंगे। और जो एक और जो खबर है उसके बारे में बताएंगे और लेटेस्ट कोरोना अपडेट के बारे में भी इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो पर एंड तक बन रहे हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट अपडेट की नोटिफिकेशन हमारे चैनल द्वारा मिल सके। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को LIKE करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Promote होंगे दूसरे और चौथे Semester के भावी इंजीनियर। कोरोना काल पिछले Semester के परिणाम और आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर किया जाएगा Promote. तो पूरी जानकारी बताते हैं। तो आपको पता लग गया है कि दूसरे और चौथे Semester के भावी इंजीनियर जो है Promote होंगे। धर्मशाला हिमाचल प्रदेश तकनीकी शिक्षा बोर्ड दूसरे और चौथे Semester के भावी इंजीनियरों को तीसरे और पांचवें Semester के लिए Promote करेगा। विद्यार्थियों को ये प्रमोशन उनके पिछले और वर्तमान सेमेस्टरों के आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर मिलेगी। इसके अलावा 25 September 2020 से बोर्ड अंतिम वर्ष की नियमित और पहले से छठे Semester की रीअपियर परीक्षाओं का संचालन करेगा, जिसकी डेट शीट तकनीकी शिक्षा बोर्ड ने जारी कर दी है। तकनीकी शिक्षा बोर्ड के प्रस्ताव को प्रदेश सरकार ने भी स्वीकृति दे दी है। छात्रों को Promote करने से पूर्व पिछले Semester में उनके अंक और मौजूदा Semester की इंटरनल असेसमेंट के आधार पर अंक मिलेंगे। तकनीकी शिक्षा बोर्ड धर्मशाला के सचिव सुनील वर्मा ने इसकी पुष्टि की। अगर कोई विद्यार्थी कोरोना पॉजिटिव पाया जाता है तो ऐसे विद्यार्थियों को तकनीकी शिक्षा बोर्ड बाद में परीक्षा का मौका देगा। बहुतकनीकी संस्थानों में इस बार मेरिट से दाखिला, एंट्रेंस टेस्ट नहीं। तो जो बहुतकनीकी संस्थानों में जो है इस बार मेरिट के आधार पर जो है दाखिला दिया जाएगा। अगली अपडेट, एचपीयू के कॉलेज ऑफ बिजनेस स्टडी में मेरिट से मिलेगा प्रवेश। तो एचपीयू में जो कॉलेज ऑफ बिजनेस स्टडीज जो डिपार्टमेंट है उसमें मेरिट के आधार पर जो है प्रवेश मिलेगा। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय एचपीयू के कॉलेज ऑफ बिजनेस स्टडीज में शैक्षणिक स्तर 2020-21 में बीसीए और बीबीए में दाखिले के लिए प्रवेश परीक्षा नहीं होगी। तो इन कोर्सों के लिए जमा दो कक्षा की मेरिट आधार पर प्रवेश मिलेगा। संस्थान के निदेशक प्रोफेसर पवन गरागा ने बताया कि ऐसा कोरोना संक्रमण के खतरे को देखते हुए किया जा रहा है। तो आपको जो है इन्होंने नीचे बता रखा है कि अभ्यर्थी को 10 September 2020 तक जमा दो की अंकतालिका ऑनलाइन अपलोड, जो अंक तालिका होगी वो ऑनलाइन अपलोड कर भेजनी होगी। आवेदनकर्ता छात्र एडमिशन पोर्टल, इस पोर्टल में आप जाएं, Admission dot H P U Shimla dot in से अंक तालिका जमा करवा सकते हैं। Latest corona update, Himachal Pradesh में दो और लोगों की कोरोना से मौत, अब तक 40 पहुंचा आंकड़ा। तो जो कोरोना संक्रमण से जो मरे हैं हिमाचल प्रदेश में, वो 40 लोग जो हैं मरे हुए हैं। आईजीएमसी शिमला में यूरोलॉजी विभाग के हेड समेत प्रदेश में 105 नए मामले। तो हिमाचल प्रदेश में आपको पता लग गया है कि कोरोना अपडेट जो मैंने आपको बताई कि हिमाचल प्रदेश में दो और लोगों की मौत हो चुकी है, अब जो है 40 पहुंच चुका है हिमाचल प्रदेश में कोरोना से जो मौत हुई है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को आप लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपको आगे भी ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट जो है उनकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो उसके लिए आप चैनल को SUBSCRIBE कर रखें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट अपडेट की नोटिफिकेशन मिल सके। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करें ताकि उनको भी आज की ताज़ा खबरों के बारे में पता लग सके। तो अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।